हालो एवरीवन एक बार फिर से आप सुभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में और मैं सुभमतिवारी आज का हमनों का टापिक है त्रिंस यानि की जुड़वा बच्चे तो जुड़वा बच्चे कैसे बनते हैं और कितने प्रकार के होते हैं यह आज आपको हम बताएंग फादर पिता से इस पर मायेगा सुक्राण मदर से ओवम आएगा अंडाणू दोनों भ्यूज करेंगे यानि कि मिलेंगी इस मिलने की क्रिए को फैटिलाइजेशन कहा जाता है यानि कि निसेचन कहा जाता है जब दोनों मिलते हैं तो जाइबोट बनता है यह मीना जोट यह एक single cell है और हमारा जीवन इसी से सुरू होता है एक single cell है उसके बाद ये cell divide करती जाती है बढ़ती जाती है और उसके बाद कई cells एक साथ मनती है जिने हम blastomeres कहते हैं blastomeres की संख्या जब solah हो जाती है बतलब ये solah cell का एक समूँ बन जाता है तो इसे morula आगे चल करके blastula में convert हो जाता है blastula blastula और ज्यादा cells का समूँ है इसके अंदर एक गुहा होती है बाद में गुहा बन जाती है जिसे blasto seal करते है ये process आगे बढ़ती है तो gastula में convert हो जाती है gastula के बाद बनता है embryo, brune और brune सिर्फ दो महीने के बच्चे को कहते हैं ये आप ध्यान देंगे दो से जाला और नौ महीने तक के बच्चे को fetus कहा जाता है तो embryo और fetus में ये बहुत बड़ा difference है उसके बाद नौ महीने के बाद बच्चा बैदा होदा जिसे newborn child नौजा सि आई अपने टापिक पर चलते हैं जो की है twins जुड़वा बच्चे हैं यहां देख रहे होंगे monozygotic और dizygotic जैसा कि आप यहां देख पा रहे हैं monozygotic और dizygotic monozygotic मतलब जब किसी embryo का निर्माण एक जाइगोट से हो और dizygotic मतलब दो जाइगोट से आई यह पैदे इसके बारे में बात करते हैं monozygotic दो प्रकार का होगा identical twins और shamish twins identical twins आप देख पा रहे होंगे spine, oon, gyvote और आप यहां देखिए cleavage होने के बाद जब जाइगोट का cleavage होता है तो यह पूर्ण रूप से separate हो जाता है अलग हो जाता है जिससे दो लड़के या दो लड़कियां बनें गए इसका मतलब यह हुआ कि बनने वाले बच्चों का sex same होगा एक ही होगा siamish twins में one and same process है बस difference यह है कि यहां पर जब जाइगोट का cleavage होता है तो यह किसी कारण से पूर्ण रूप से अलग नहीं हो पाता जिससे जब वो बच्चे बनते हैं जुड़वा बच्चे तो किसी न किसी अंग से एक दूसरे से जुड़े रहे हैं तो यह था identical और siamish twins डाइजाइकोटिक ट्विन को eternal twins या non identical twins भी कहा रहता है यह सबसे rare case माना जाता है rare इसलिए क्योंकि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर दो ओवा एक साथ है जबकि naturally क्या होना चाहिए प्राकृतिक रूप से सिर्फ female की ओवरी से एक ही ओवम बनता है लेकिन यहाँ दो दो ओवा एक ओवरी से एक साथ बनेगा और दो अलग अलग इस पर इससे फ्यूज करेंगे तो दो अलग अलग जाइगोड बनेगा क्लीवेज होने के बाद इससे दो तीन या चार बच्चे पैदा हो सकते हैं तो यहाँ पर एक अलग चीज यह है कि यहाँ बच्चों का सेक्स सेम भी हो सकता है और डिफरेंट भी हो सकता है यह था प्रिंट्स अगर आपको इस टापिक से समंदित कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो प्लीज आप कमेंट बाक्स में कमेंट करें थैंक यू प्लीज जादा से जादा सेयर करें क्योंकि फ्री का वीडियो है और मेरा चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्